PCOD एक ऐसी समस्या है जिसमें महिलाएँ जो हैं काफ़ी इस समस्या से जूझ रही हैं। लगभग काफ़ी महिलाएँ ऐसी हैं जो इस समस्या को लेकर काफ़ी परेशान भी हैं। ऐसे में SANTOSH हॉस्पिटल की वरिष्ठ गायनोलॉजिस्ट हमारे साथ हैं Dr. Piyush Malhotra. इनसे जानेंगे कि आखिर PCOD क्या है। सबसे पहले दर्शकों को इसके बारे में विस्तार से बताएँ।
नमस्ते, SANTOSH हॉस्पिटल की तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और जैसा कि इन्होंने बताया कि PCOD एक बहुत ज़्यादा बीमारी आजकल देखने में आ रही है, तो अमूमन मान के चले तो हर पाँच में से एक महिला को PCOD की समस्या हो रही है, ये रहता है।
PCOD है क्या, किस तरीके से जो है इसके लक्षण होते हैं?
इसको अगर हम देखा जाए तो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ होती है, जिसमें ऑन अल्ट्रासाउंड अगर हम देखें तो अंडेदानी में छोटे-छोटी गांठें बन जाती हैं। और आजकल जो यंग फीमेल्स हैं जिनका कि लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, जो कि बाहर का खाना खाते हैं, टाइम पे सोते नहीं हैं, हार्मोन्स की समस्या होने से ये बीमारी बन जाती है।
महिलाओं को किस तरीके से पता चले कि उनको जो है PCOD की प्रॉब्लम हो गई है?
इसमें सबसे पहले तो जो महीना आता है हर महीने, उसमें अनियमितता शुरू हो जाती है। कभी-कभी महीना आना ही बंद हो जाता है या फिर बहुत कम आता है महीना, किसी-किसी महिला को ज़्यादा आता है। तो जब भी इरेगुलरिटी हो रही है महीने के साइकिल में तो आपको अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। वो एक अल्ट्रासाउंड करके देखेंगे, कुछ टेस्ट कराएंगे, उससे हमें कंफर्म हो जाता है। दूसरा, कई बार होता है हम देखते हैं कि महिलाओं के मुंह पे अनचाहे बाल आ रहे हैं, तो उससे भी एक पता चल जाता है कि ऐसे ऐसे महिलाओं को PCOD की दिक्कत हो रही है। कई बार वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, नींद नहीं आना, चक्कर आना, उल्टी जैसा लगना, ये सारे भी लक्षण होते हैं इसमें।
किस तरीके से जो है इसका ट्रीटमेंट किया जाएगा और बात करें कोर्स की तो लगभग कितने महीने का ये कोर्स रहता है?
इसमें मान के चलो तीन से छः महीने लग जाते हैं ट्रीटमेंट के। और इसमें सिर्फ दवाइयों का रोल नहीं है, हमारा जो खान पीन है, रहन सहन है, उससे भी रिलेटेड है। जो जंक फूड आजकल हम देख रहे हैं रोड पे, मोमोज है, चाउमीन है, बर्गर है, उसमें पाम ऑयल में सामान बन रहा है, गंदी चटनियाँ होती हैं, बच्चे जैसे स्कूल कॉलेज के बच्चे हैं, ट्यूशन से निकले वो खा लिया, एक रूटीन नहीं है, टाइम पे उठने का रूटीन नहीं है, खाने का भी कोई रूटीन नहीं है, कभी भी कुछ भी ऐसे चल रहा है, जो हम बॉडी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं तो ये उसी का नतीजा है। तो हमारा जो सिस्टम है, हार्मोन का सिस्टम है, वो बिगड़ जाता है और इससे से ये दिक्कत बढ़ रही है।
क्या ऐसा होता है कि जैसे एक बार हमने ट्रीटमेंट ले लिया PCOD का और उसके बाद से उसी महिला में दोबारा से PCOD की प्रॉब्लम देखी गई हो?
हाँ बिल्कुल, मेन है ना, देखो अगर आपके लाइफस्टाइल सही नहीं है, डाइट सही नहीं है, खान पीन सही नहीं है, तो दोबारा से हो जाएगा। हार्मोन्स का इम्बैलेंस है बेसिकली। जो हमारे बॉडी में एक हार्मोन की रिदम है कि ईस्ट्रोजन इस रेशो में होना चाहिए, प्रोजेस्टेरोन इस रेशो में, उसमें ये चेंज हो जाता है, ईस्ट्रोजन बढ़ने लगता है।
तो जो जेंट्स में हार्मोन बनते हैं वो बनने शुरू हो जाते हैं। किसी किसी महिला को आपने देखा होगा दाढ़ी मूछ आ रहे हैं, वेट गेन हो रहा है, पीरियड बंद हो गए हैं, तो ये सारे लक्षण उसी के हैं। कई बार आगे उनको संतान नहीं होती है, पीरियड्स की दिक्कत होती है, मुँह पे छोटे छोटे एक्ने बन जाते हैं, ये सब उसी का नतीजा है।
तो घर पे किस तरीके से मतलब अगर थोड़ा बहुत उनको लगता है तो घर पे किस तरीके से वो उपचार कर सकती है?
इसमें ये है कि रेगुलर नियमित आधे से एक घंटा एक्सरसाइज करनी चाहिए, तो इसमें कि बॉडी का पूरा मेटाबॉलिज्म सही हो जाए। आप घर पे भी कर सकते हो, जिम जा सकते हो, ब्रिस्क वॉक कर सकते हो, डांसिंग है, स्विमिंग, किसी भी फॉर्म में आप काम करना है, ठीक है। दूसरा ये है कि ऑयली फूड ज़्यादा नहीं खाना, डीप फ्राइड जैसे तला हुआ फूड होता है वो नहीं खाना, मैदे वाली चीज़ें जैसे जंक फूड है और जिसमें कि प्रिजर्वेटिव्स है जैसे बिस्किट्स है, नमकीन है, जो भी हम पैकेट खोल के खाते हैं, चिप्स है, बर्गर, ये सब बंद करना पड़ेगा।
चलिए, आपने देखा हमारे साथ Dr. Piyush Malhotra थी और उन्होंने विस्तार से बताया कि किस तरीके से जो है PCOD की रोकथाम की जा सकती है, किस तरीके से जो है आप इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं और किन बातों का ध्यान रख के आप PCOD जैसी समस्या से बच सकते हैं।